आज हम स्टडी करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ Gravitational Force के बारे में। हम देखेंगे कि जो Gravitational Force होती है उसकी क्या अहमियत होती है। तो इसके लिए हम सबसे पहले तो ये याद करने की कोशिश करेंगे कि Gravitational Force हम पहले पढ़ चुके हैं कि क्या होती है, तो हम ये देख लेते हैं पहले। Gravitational Force को हम ग्रेविटेशनल पुल भी कहते हैं, क्योंकि एक तो ये कि ये पुल क्यों होती है, क्योंकि ये अपनी तरफ खींचने की सलाहियत होती है, जो अपनी तरफ खींचते हैं उसे पुल कहते हैं। तो Gravitational Force एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, अपनी तरफ खींचने की, अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की एक ताकत होती है। और हम देखते हैं कि कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं, यानी every object in the universe, universe मतलब कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो हमारी ज़मीन है, चाहे वो, अ, जो सूरज है, या कोई भी और सैयारा है, या कोई भी और चीज़ है, उसके, उसका क्योंकि क्या है, वज़न है, एक बहुत ज़्यादा वज़न होता है, यानी कि that has mass, यानी कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं जिनका मैस है, वज़न है, वो क्या करती हैं, वो एक कशिश की ताकत लगाती हैं दूसरी चीज़ों पे जिनका मैस होता है। मिसाल के तौर पे जो अर्थ है, हमारी ज़मीन है, वो क्या करती है, एक ग्रेविटेशनल पुल लगाती है, किस तरफ, नीचे की तरफ लगाती है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि हम ज़मीन पे चल पाते हैं, बैठ पाते हैं। जिस तरह यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये कौन है, ये एक साइंटिस्ट हैं जिनकी यहाँ पे तस्वीर बनाई हुई है, जिनका नाम था न्यूटन। और आप देख रहे हैं कि ये एक दरख्त के नीचे बैठे हुए हैं, तो अभी हवा में तो नहीं उड़ रहे, ज़मीन पे बैठे हुए हैं। किस वजह से? क्योंकि ज़मीन ने अपनी ताकत से, अपनी कशिश की ताकत से जो है वो इनको हवा में उड़ने नहीं दिया हुआ, बल्कि ये ज़मीन पे आराम से बैठे हुए हैं। अब ये वही साइंसदान हैं जिन्होंने Gravitational Force जो है वो इसके बारे में बताया था। इन्होंने ही इस Gravitational Force के बारे में जाना था सबसे पहले और इसके बारे में बात की थी कि ये होती क्या है। और इन्होंने कैसे बताया था, इन्होंने, अ, ये अपने बाग में बैठे हुए थे और इन्होंने देखा एक सेब का दरख्त था, उस पे से सेब जो है, ये जो सेब आपको नजर आ रहा है, सेब जो है वो नीचे आके गिरा। तो उन्होंने सोचा कि ये नीचे क्यों गिरा, ये ऊपर क्यों नहीं चला गया, कहीं और क्यों नहीं चला गया, या हवा में क्यों नहीं रह गया। तो इन्होंने फिर बताया कि कोई भी जो दुनिया में, कायनात में कोई भी चीज़ होती है, जब उसका वज़न होता है, सेब का भी वज़न है, ज़मीन का भी वज़न है, तो जब किसी चीज़ का मैस होता है यानी वज़न होता है, तो वो दूसरी चीज़ पे एक ख़ास किस्म की कशिश की ताकत लगाती है, जिसे कहते हैं Gravitational Force.
तो हमें यहाँ से ही पहली अहमियत तो पता चल गई Gravitational Force की। वो क्या है पता चली हमें कि अर्थ जो है वो हमें अपनी तरफ खींच के रखती है और इसी वजह से हम ज़मीन पे चल पाते हैं। देखिए अगर हम अगर अर्थ में यानी कि जो हमारी प्लेनेट अर्थ है, अगर इसमें Gravitational Force नहीं होगी तो हम ज़मीन पे कैसे चलेंगे? बल्कि हम तो हवा में उड़ते रहेंगे, हो सकता है हवा में उड़ते उड़ते ऊपर तक निकल जाएं यानी खला में चले जाएं, अगर इसके अंदर ग्रेविटी नहीं होगी यानी Gravitational Force नहीं होगी, है ना। तो ये एक इसकी इम्पोर्टेंस आ गई। इसी तरह हम देखते हैं कि जो हमारा क्या है, सोलर सिस्टम है। तो जो सोलर सिस्टम होता है उसमें क्या होता है, बीच में जो है वो क्या मौजूद है, सन मौजूद है और इसके इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ें घूम रही होती हैं, जिनमें से ख़ास तौर पे हम बात करते हैं किसकी, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एट प्लैनेट्स होते हैं जो कि इसके इर्द गिर्द घूम रहे होते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें घूम रही होती हैं। तो ये इसके गिर्द क्यों घूम रही हैं, किस वजह से घूम रही हैं, ऐसी कौन सी ताकत है जिसकी वजह से सूरज के इर्द गिर्द ये सारे के सारे प्लैनेट्स घूम रहे हैं? तो ये है Gravitational Force. और यही Gravitational Force होती है जो इस सूरज की होती है, बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा वज़न होता है। जिस चीज़ का जितना ज़्यादा वज़न होता है उतनी ही ज़्यादा उसके अंदर Gravitational Force होती है। और इसकी वजह से क्या होता है, ये जो प्लैनेट्स हैं ये सूरज की तरफ जो है वो अट्रैक्टेड होते हैं, इसकी तरफ कशिश महसूस करते हैं और फिर एक ख़ास मदार में ये घूमते रहते हैं। किधर घूमते हैं ये? सूरज के इर्द गिर्द। और यही Gravitational Force होती है जिसकी वजह से ना सिर्फ ये कि अर्थ जो है वो सूरज के गिर्द घूमती है, बल्कि जो हमारा चांद है वो अर्थ के गिर्द घूमता है, यानी अर्थ सन के अराउंड घूमती है, चक्कर लगाती है, और जो मून है हमारी अर्थ का मून वो अर्थ के अराउंड चक्कर लगाता है। क्योंकि अर्थ भी, अर्थ का भी मैस बहुत ज़्यादा होता है, सन से तो कम होता है लेकिन ज़्यादा तो होता है वज़न, तो ये क्या करता है, अपनी तरफ मून को खींच के रखता है और इस ताकत की वजह से मून इसके इर्द गिर्द जो है वो क्या करता है, चक्कर लगाता है। इसी तरह सूरज की भी यही ताकत होती है कि अर्थ को अपनी तरफ खींच के रखती है। ये होती है Gravitational Force और इसे ग्रेविटेशनल पुल भी कहते हैं। और इसी वजह से अर्थ जो होती है वो सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है। इसी तरह आपने देखा होगा समंदर में लहरें बनती हैं, है ना, समंदर के पानी में लहरें बनती हैं, इन्हें कहते हैं ओशन टाइड्स या ओशन वेव्स भी कहते हैं, समंदरी लहरें। अब ये भी किस वजह से बनती हैं? ये बनती हैं मून की Gravitational Force की वजह से।
क्योंकि देखिए ना, मून भी जो है यानी चांद जो है, इसकी भी तो Gravitational Force होगी, क्योंकि इसका भी क्या होता है, वजन होता है, मैस होता है। तो मून की Gravitational Force इस पानी को, समंदर के पानी को अपनी तरफ पुल करती है, यानी अपनी तरफ खींचती है। क्योंकि देखिए ना, अगर अर्थ की जो Gravitational Force है उसकी वजह से तो पानी को ऊपर नहीं उठना चाहिए ना, और लहरें नहीं बनानी चाहिए। तो लहरें जो बनती हैं वो तो पानी ऊपर उठ रहा होता है, तो वो क्या होती है, Gravitational Force of, of moon. और इसीलिए ये कहा जाता है कि जब चौदहवीं का चांद होता है, या हम कहते हैं कि फुल मून होता है, तो उस क्या होता है, क्योंकि पूरा मून होता है उसकी Gravitational Force ज़्यादा होती है और हम देखते हैं उस वक्त ज़्यादा बड़ी-बड़ी लहरें बनती हैं, यानी कि पूरे चांद की रात जो है वो लहरें और ऊंची-ऊंची हो जाती हैं और समंदर की लहरें बहुत बड़ी-बड़ी लहरें बनती हैं। अगर हम मज़ीद बात करें अर्थ की Gravitational Force की, तो हम देखते हैं कि अर्थ की Gravitational Force की वजह से पानी ऊपर से नीचे की तरफ बहता है। और यही नहीं बल्कि अगर बारिश हो तो पानी क्या आता है, नीचे की तरफ बहता हुआ आता है, है ना, कहीं और तो नहीं जाता। पानी ऊपर से, ऊपर बादल होते हैं और बादलों से जो बारिश का पानी होता है वो नीचे बहता हुआ आता है, और ये भी अर्थ की Gravitational Force की वजह से होता है। तो पानी फॉल्स डाउन, यानी water falls down on ground, यानी ज़मीन पे। क्यों? क्योंकि अर्थ की ग्रेविटी होती है वो नीचे अपनी तरफ खींचता है। इसी तरह खिज़ां के मौसम में पत्ते झड़ते हैं तो पत्ते झड़ के नीचे गिरते हैं, वो ऊपर नहीं चले जाते आसमान की तरफ, है ना। तो अब ये जो पत्ते नीचे की तरफ गिरते हैं ये क्यों गिरते हैं? क्योंकि ज़मीन अपनी तरफ खींचती है हर चीज़ को। इन पत्तों का बेशक ये पत्ते बहुत हल्के फुल्के होते हैं वज़न में, लेकिन वज़न तो होता है ना, तो इसी वजह से ये ज़मीन की तरफ गिरते हैं बजाय ऊपर की तरफ जाने के या हवा में मुअल्लक रहने के। इन ये हवा में तैरते नहीं फिरेंगे बल्कि नीचे गिर जाएंगे, क्योंकि अर्थ की Gravitational Force इनके ऊपर लग रही होती है। और इस तरह हमने देखे इम्पोर्टेंस ऑफ Gravitational Force.